हेलो दोस्तो आज स्क्रीन पे आपके सामने हैं इंस्टिटूट अफ चाप्ट अन्स पंडिया हमान इस्टिटूट का लोगो लोगमीस प्रतीक चलिए और मैं बात करने वाला हूं हमारे मोटो की मोटो मतलब सिध्धान कि हमारा मोटो क्या है यह एश सुप्तेशु जागरती वन हुष अवेट अमंग ओल डाट होई स्लिप एक ऐसा परसंड जो जगा हुआ है बाकी लोगों में जबकि बाकी लोग सो रहे हैं जो इस तरीके से क्यों होती है जैसे बाकी लोग सक्षो रहे हैं ऐसा यो लग रहा है कि जो बंदा चिकिंग कर रहा है वो तो सो रहा है वो तो वैसे ही मार्क्स दे रहा है मैं सब्सक्राइब आप सबने काफी वीडियो देख ली होगी थैंक्स टू पंगलजर सर जिन्हों ने पहली बार यह वीडियो बनाई फॉलवड बाई नीड़र जिन्हों इस बात को आगे बढ़ाया और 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 फेबरेट परवीन शर्मा सर दिरे दिरे इन लोगों ने अ आगे बढ़ूं मैं बताना चाहता हूं I am a very proud charter accountant four years back I became a CA I had a very well-paying job in PwC which I left to follow my passion for teaching now when nowadays जब इस पूछता है कि सब बताओ 90 marks का attempt क्या था 30 marks आया क्या करें मैं बोलता हूं कि मौक्टेस दो अपनी गलतिया सुधारो अपने माक्षित मंगवाता कि अपनी गलतियों का पता चले बट यहां तो उल्टा हो गया हूं यहां पर समझी में आ रहा है कि बच्चे को हम लोग दिलासा कैसे दें क्या आप बोलें सो अगें I had some discussion with other faculties and then we decided किसी गलती हर पेपर में नहीं है कुछ में बट इवन गलती शुद नहीं एक पेपर में अगर एक हज्यार पेपर में इवन एक पेपर में ऐसी गलती हो रही है this is not acceptable एक बंदा ने अपने पूरी जिन्री की मेहनद किया है एक एक एक्जाम देने के लिए आप उसके साथ ऐसा नहीं कर सकते हो हम सब ने एक्जामपर्स देखे हैं हम सब SAC को जानते हैं जो पेपर अपने आर्टिक से चिक करवाते हैं मैं परसनली जानता हूँ अब यह अब यह एक वीडियो डिली गई है जिसे में बताया गया है कि इन्यूवर्सिटी प्रोफेसर्स भी चिक करते हैं पेपर गई नव इस दो जस्तिफाइब इस दुट्रिटेटिट चारजे सफिशेंट अमाउट एग इजांपरी और बढ़ा दो अगर इजांपर रहा है अफजास पर बढ़ा दो बच्चों के साथ यह मत करो इस इस दिए को इस दो अट इस दिए अग्सेपर्स दॉट इस दिए All the faculties have come together, this is the first time कि एक मैटर पे सारे फेकल्टी इकठे हैं वो शाय आशिश का अलग सरो हमारे पर्वीर सर्मा सरो, निरश सरो, सारे सर इकठे हो रहे हैं मैं भी उन में से एक पार्थ हूं BUT The thing is कि अगर आपका अटेंप नमबर 2018 में है आपको क्या करना चाहिए? So, it's a very humble request from a friend. Kindly leave this video. Please go. Switch off the net. Switch off the wifi. Go and study. Go and study. That is the only way forward. See, there are two things. One which is in your control and one which is not in your control. यह जो इस्टिटूट में प्रेशर बना रहे कोशिस कर रहे हैं. This will give result. I am not denying that. This will give result. But it will take some time. अगर आपका एक्जाम November 18 के बाद है. May 19 है. November 19 है. It's fine. You can be involved. But अगर आपका एक्जाम November 18 में है. भई, दो महीन है. बहुत ही कुश्चल है. Please इसे अभी एक second important है. इसे waste मत करो. Leave these videos. अभी पढ़ाई कर लो. दो महीने बाद जब एक्जाम कंप्रीट हो जाएगे November में. Then we will unite again. Then we will march again. And then हम लोग और प्रेशर बनाएंगे. अभी सारे टीचर्स ने इस बाद को उठाया है. आई साई तक ये बाद पहुच चुकी है. धीरे धीरे प्रेशर उन पे create होना start हुआ है. Now let us do it. Let your teachers do it. Let your other students do it. Rather than आप जिनका attempt November 18 में. Because nothing is more important than your attempt. So attempt to focus करेंगे. एक्जाम पर focus करेंगे. जो चीश कंट्रूल में है. And mind you. This time paper checking will be better. I am damn sure. Because इतनी किर्करी हो चुकी है. इस बार का paper checking better होने वाला है. आप लिख के ले लो. The only thing is. क्या आप वो एक्जाम उस टाइप से दे पाऊगे. अगर आप इन सब चीजों में नौल रहोगे. So अभी. Although it is a very good initiative. A very remarkable and very daring one. I salute those people. But बच्चों अगर आपका एक्जाम नूमर 18 में है. Please. Debates हो गई जितनी होनी थी. जिदे डिस्केशन होनी थी हो गई. घर जाओ. पढ़ाई करो. And अच्छे जमार्स लो. इतना चपड़ो. कि अगर दो-तीन नंबर उपर नीचे हो भी जाएं. तो आप इंपेक्ट न पड़े. And yes. Institute. This time. I think ये हद है. इस बार. We will try our best. कि कुछ रिमार्किबल चेंज हो. Elections भी आनने वाले हैं. So I think there will be some positive change. Let us do it. You guys go study. And all the best. Let me know if you need any help. Any counselling. But please study. Do all you can. Give your mock tests. Give everything you have in this attempt. मैं ये भी पूलना चाहूँगा. कई बच्चे. फेस्टिबल के दौरान. इस बार घर नहीं जा पाऊंगे. क्योंकि दिवाली है. और एज़ाम दिए. और जब भी दिवाली और एज़ाम के पीजमें लड़ाई होती है. जीत्ता हमेशा एज़ाम है. Make it resolve. That this will be the last दिवाली. That you will be staying away from home. क्योंकि इस बार एज़ाम देंगे. इसी बार पास होंगे. और अगली दिवाली घर वालों के साथ निश्चिन्थ होंकर बनाएंगे. Okay. All the best. You can comment your views in the comment section. Take care. Bye-bye. Bye.